आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या इंसान अपनी उम्र, मैक्सिमम उम्र अटेन कर चुका है? हम बात करेंगे दोस्तों, बहुत अच्छा आर्टिकल था एक भाई, यूट्यूब के लिए हमने कोर्स निकाला है, पहला स्किल बेस्ड कोर्स, ठीक है, जिससे आप अर्न कर सकते हो। तो अगर आप अपने सोशल मीडिया या यूट्यूब को बढ़ाना चाह रहे हो तो आप हमारे कोर्स से ज़रूर जुड़ो। आमतौर पर बड़े महंगे कोर्स आते हैं, ये सिर्फ हमने तीन सौ रुपये का कोर्स निकाला है। कैसे वायरल हो सकते हैं, thumbnail, SEO, optimising, kick start, everything, ठीक है ना। और आजकल भाई यूट्यूब चैनल काफ़ी हैक हो रहे हैं, तो क्या कर सकते हैं, अर्न कूपन कोड यूज़ करिए, निखिल सर आपको पढ़ाएंगे। हमारे ऐप को डाउनलोड करें वरना वेबसाइट विजिट करें। तो सबसे जो ओल्डेस्ट रिकॉर्डेड पर्सन है उनका नाम है जीएन कैलमेंट, जो कि 122 साल, 122, बहुत बढ़िया। लेकिन क्या आप 100 साल तक जी सकते हैं? बहुत लोगों को पता नहीं है, लेकिन बहुत आज से 100 साल पहले जो आपकी एवरेज एज थी ना, वो अट्ठाईस उनतीस साल होती थी। अगर आप उतना बढ़ जाएं, उतना जी लिए तो बहुत बहुत ही किस्मत। लेकिन आजकल दवाई इतनी आ गई है कि बच्चा पैदा, जैसे ही बच्चा होता है ना, खूब इंजेक्शन ठोके जाते हैं ताकि वो बच सके। मैमल्स में सात आठ बच्चे होते हैं, उसमें एक दो ही बचते हैं, चाहे आप कोई भी प्रजाति देख लीजिए। सात अक्टूबर को एक स्टडी पब्लिश हुई नेचर एजिंग में, उसने लाइफ एक्सपेक्टेंसी को एनालाइज किया 1990 से 2019 तक। तो Australia, France, Italy, Hong Kong, Japan, South Korea, Spain, Sweden और स्विट्जरलैंड। भारत नहीं है, आपको बता दो भारत की वैसे एवरेज एज 68 ईयर्स है। तो अब यही बताया गया है कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है कि आप कितना जिएंगे वो बढ़ रही है, लेकिन अब स्लो हो रही है, यानी कि एक तरीके से पीक आ गई है। एक पीक आता है, उसके बाद फिर आप, फिर लिमिट आ जाती है, इसके ऊपर आप नहीं जी सकते। तो ह्यूमंस जो हैं वो अब अपर लिमिट जो है वो हो चुकी है, क्रॉस हो चुकी है। भाई लोअर लिमिट तो जीरो ही है, पैदा होता ही मर गए, लेकिन अपर लिमिट खत्म हो चुकी है। तो अब प्लेटो आ गया, अब यहां से घटेगी ही घटेगी। तो मैक्सिमम लाइफ एक्सपेक्टेंसी सत्तासी साल, 87, जिसमें 84 चौरासी आदमियों के लिए, और औरतें हमेशा आदमियों से थोड़ा ज्यादा ही जीती हैं, 90 साल औरतों के लिए। ये कुछ कंट्रीज में देखने को मिला है। तो सत्तासी साल भी बहुत है यार, बाबू मुशाय, जिंदगी लंबी नहीं बेहतरीन होनी चाहिए, है ना। स्वामी विवेकानंद बत्तीस साल तक जिए, लेकिन क्या लेगेसी छोड़ी है उन्होंने। Same with Adi Shankaracharya also, और ऐसे बहुत सारे लोग हैं। तो खैर इसकी हम बात नहीं करेंगे। तो अभी वाटर सैनिटेशन, एंटीबायोटिक्स, अब एंटीबायोटिक्स रेजिस्टेंस जो है वो भी आ रहा है। तो ट्वेंटियथ सेंचुरी में, पिछली सदी में 1900 लेकर 2000 तक 100 साल में ये बहुत कुछ बदला है। जो पानी पी रहे हैं, जो खाना खा रहे हैं, वो काफ़ी बढ़िया हुआ है। आज आपके पास पैसा है तो आप पैसा दे के बढ़िया बढ़िया एयर प्यूरिफायर तक लगवा सकते हैं। मेडिकल ट्रीटमेंट्स बहुत ही बढ़िया, हार्ट डिजीज़ को पहले ही आपको डिटेक्ट कर देते हैं।
एंटीबायोटिक से कोई भी कोई भी बीमारी हो वो खत्म हो सकती है। ढेरों वैक्सीन्स लगाए जाते हैं ताकि वायरस आपको ना पकड़ सके। तो जो ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी में बच्चे पैदा हुए वो सौ साल तक जिए हैं और जी भी सकते हैं। ठीक है, लेकिन अभी लाइफ स्पैन ग्रोथ का स्टेबलाइजेशन है, आप देख सकते हो। तो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी कहाँ पे 1780 में सिर्फ़ और सिर्फ़, मैंने बताया ना उनतीस साल थे 28.5 इयर्स, इतना अगर आप जी गए तो बहुत बढ़िया है। और ये लगातार यहाँ तक रही 1880 तक 1880 में ये 30 साल हो गई। यानी कि वही है कि आज से 200 साल, दो सौ, डेढ़ सौ साल पहले तक खाली आप 30 साल तक जीते थे। लेकिन उसके बाद 1900 के बाद बहुत सारी इन्वेंशन हुई और फिर आप देखते हैं ये जंप हमको देखने को मिली और आज हम इकहत्तर साल पे खड़े हुए हैं 71 ईयर्स पे खड़े हुए हैं। बढ़िया है। लेकिन डिपेंड करता आप कहाँ रह रहे हो। जैसे अगर आप अफ्रीका में रह रहे हो तो खाली इकसठ साल तक जियोगे, मतलब सिक्सटी वन पॉइंट सेवन, बासठ मान लो। अमेरिका में रह रहे हो चौहत्तर, बढ़िया। एशिया में रह रहे हो तो बहत्तर, भारत में सिक्सटी एट है, वो भी बहुत अच्छा है। यूरोप में रह रहे हो तो सेवेंटी सेवन है। तो वही चीज है। अब स्टडी यही बताती है कि जो एंटिसिपेटेड राइज है in the number of people वो सौ तक जा सकता है। माइट बी पॉसिबल कि कुछ लोग अभी सौ साल तक जी जाएँ। तो डेथ जो है it have become more concentrated. Current data ये पूरी हाइपोथेसिस को सपोर्ट करता है, क्योंकि देखिए जो यहाँ पे ऑथर है एस जे, उन्होंने इसको चैलेंज किया है कि जो इनडेफिनेट इंक्रीज है लाइफ एक्सपेक्टेंसी में नहीं होने वाला है, एक ना एक टाइम पे लिमिट आएगी आएगी और वहाँ से फिर डिक्रीज होना शुरू होगा, राइट। तो अभी एवरेज लाइफ स्पैन पीक हो चुकी है। स्टीवन ऑस्टार्ड और जैन विज ये बताते हैं कि देखिए क्लियरली शोज कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी अब धीमे धीमे कम होती जा रही है। बहुत सारे लोग seventies, eighties, even nineties, even hundreds तक भी जी जाते हैं, लेकिन इससे ज्यादा नहीं, है ना। सारी डेथ्स पचास साल से पहले अगर आप एलिमिनेट भी कर सकते हो तब भी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है इट विल कितनी होगी वो, एक साल से औरतों के लिए और डेढ़ साल से आदमियों के लिए, यही चीज़ है। तो जो मेडिकल एडवांसेस हैं वो उसने सर्वाइवल को एनहांस किया है, जाहिर सी बात है। लेकिन भाई शरीर तो शरीर है ना, सेल तो मरेंगे ही मरेंगे, कितनी भी दवाई खा लो। और दवाइयों पे जी जिंदा रहना, मैंने देखा है बहुत लोग ना उम्र को एक्सटेंड करते हैं, उनके अंदर बहुत दिक्कतें होती हैं लेकिन जीने की चाह होती है। मेरे ख्याल में जब आपकी बॉडी आपका साथ ना दे, मतलब बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने लगे, बहुत आप पेन में हो, तो फिर एज इट इज छोड़ देना चाहिए, है ना। दवाइयों पे जीना सही नहीं है। तो जब तक चेंजेस नहीं होगा लाइफ स्पैन इंक्रीज नहीं होगा। तो प्रिवेंटिव हेल्थ जो है, अगर आप पहले से ही अपनी हेल्थ को अच्छे से रखें, अपनी बॉडी को अच्छे से रखें। अब जैसे एथलीट्स हैं या जो जिनका काम में उनकी बॉडी इन्वॉल्व है, वो बहुत ज़्यादा जीते। क्यों? क्योंकि वो अपनी बॉडी को, अपने शरीर को मंदिर मानते हैं, हम नहीं मानते।
ये जितने भी ससुरे सेलिब्रिटीज हैं, ये बहुत सारी चीज़ें वही गुटखा खाने वाले और गुटखा बेचने वाले। आप शाहरुख खान, अजय देवगन, इन सब की बॉडी देखिए और जो गुटखा खाते हैं उनकी बॉडी देखिए। तो बुरी आदतें ना हो तो उससे लॉन्जेविटी लॉन्जेविटी तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। अब कुछ एक्सपर्ट्स बताते हैं कि जो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी का फिगर है वो शायद मिसलीडिंग हो सकता है, है ना, माइट बी पॉसिबल कि मिसलीडिंग हो, लेकिन ओलांस्की का ये मानना है कि जो ब्रेक थ्रू है in slowing the ageing process, it extend life expectancy, है ना। और जो इंसान है आज जिंदा है वो शायद डेढ़ सौ तक चला जाए, 150, कुछ लोग ऐसे हैं जो हो सकता है 150 तक भी जी जाए, वी डोंट नो, पर देखेंगे जो होगा। फिलहाल आपके लिए बहुत अच्छा मौका है अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो करने का। तो पहला स्किल कोर्स है, कमाल होगा। Thank you so much.